Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ashif Azad में। दोस्तों इस वीडियो आपको बताने वाले हैं कि e shram card क्या है। दोस्तों हम जानते हैं कि पूरे देश में आजकल e shramik card बनाया जा रहा है। दोस्तों e shramik card बनवाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, कौन-कौन से लोग e shramik card banwa sakte hain, और दोस्तों हमारे पास कुछ कमेंट आया था कि सर kya students भी e shramik card banwa sakte hain या फिर नहीं बनवा सकते, और अगर बनवा सकते हैं तो कैसे बनवा सकते हैं। दोस्तों इसके फ़ायदे क्या है, e shramik card बनवाने के क्या हर महीने एक हज़ार रुपये आपके बैंक अकाउंट में आएंगे और इसके लास्ट डेट क्या है। तो दोस्तों सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं Ashif Azad YouTube चैनल। दोस्तों चैनल पर नए तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों e shramik card एक ऐसा कार्ड है जिसमें केंद्र सरकार ने एक योजना बनाई है जिसमें असंगठित क्षेत्रों में काम करने वाले जितने भी मजदूर टाइप के लोग हैं, जो श्रमिक हैं, लगभग हमारे देश में अड़तीस से चालीस करोड़ ऐसे लोग हैं जो मजदूरी करते हैं, जिनके पास कोई जॉब नहीं है। जॉब का मतलब दोस्तों सरकारी नौकरी नहीं है, मतलब जो लोग खेत में काम करते हैं, सब्जी बेचते हैं, ठेला चलाते हैं, कचरा उठाते हैं, ऐसे लोग जिनका कोई डेटा गवर्नमेंट के पास नहीं है, इसी को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने e shramik card बनवाया है। दोस्तों इसमें ये फ़ायदा होगा कि जो लोग e shramik card बनवा लेंगे, गवर्नमेंट के पास उनका एक डेटाबेस हो जाएगा कि किसी भी आपातकालीन स्थिति में उनको कोई भी आर्थिक मदद डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में भेजा जा सके। जैसे दोस्तों हम सबको पता है कि पिछले साल कोरोना में, अ, बहुत से लोगों को एक जनधन योजना खाता खुलवाया गया था, जिसमें पाँच सौ हज़ार रुपये सरकार द्वारा उसमें भेजा गया था आर्थिक मदद के रूप में। तो दोस्तों वैसे ही e shramik card बनवाया जा रहा है जिसमें गवर्नमेंट कोई भी स्कीम अगर निकालती है या डायरेक्ट अगर मदद करना चाहती है ई श्रमिक लोगों को, तो उनको उनके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में उस योजना का लाभ मिल सके। तो दोस्तों इसीलिए e shramik card बनवाया जा रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं कि कौन-कौन से लोग e shramik card योजना का लाभ ले सकते हैं और e shramik card banwa sakte hain। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए इस लिस्ट में नाम है कृषि मजदूर टाइप के अगर लोग हैं तो वो e shramik card banwa sakte hain। दूध का कारोबार करने वाले किसान, सब्जी और फल विक्रेता, उसके बाद दोस्तों प्रवासी मजदूर, ईंट भट्टा श्रमिक, मछुआरे, सौ मिल के कर्मचारी, उसके बाद दोस्तों बिजली, रोलिंग, लेबलिंग और पैकेजिंग, बढ़ई, रेशम उत्पाद श्रमिक, नमक श्रमिक, टेनरी वर्कर्स, भवन और निर्माण श्रमिक, चमड़ा श्रमिक, घरेलू श्रमिक, दोस्तों नाई, अखबार बेचने वाला, रिक्शा चालक ऑटो चालक, रेशम उत्पाद कार्यकर्ता। दोस्तों इस टाइप के जितने भी लोग हैं वो अपना e shramik_card banwa sakte hain। अब दोस्तों बात करते हैं कि kya students भी e shramik_card banwa sakte hain या फिर नहीं बनवा सकते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब सीधा सीधा यह है कि जी हाँ, स्टूडेंट भी e shramik_card banwa sakte hain, क्योंकि दोस्तों ऐसा कुछ मना ही नहीं है कि स्टूडेंट e shramik_card बनवा नहीं सकते हैं। क्योंकि दोस्तों इसकी जो पात्रता है, इसकी जो योग्यता है दोस्तों, जिनकी उम्र 16 साल से 59 साल के बीच में है वो अपना e shramik_card banwa sakte hain। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्टूडेंट कैसे e shramik_card banwa sakte hain। तो दोस्तों इसके लिए भी एक कोड लाया गया है। मतलब दोस्तों इन क्षेत्र में भी अगर कोई स्टूडेंट काम करता है तो वो अपना e shramik_card banwa सकता है। दोस्तों जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे एजुकेशन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये लिस्ट है, e shramik_card के पोर्टल से डाउनलोड किया गया है। यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा है एजुकेशन, इसके सामने दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है tutor and other teacher aides, home tutors, coaching centre tutors. दोस्तों अगर आप स्टूडेंट हैं और आप पार्ट टाइम कोई जॉब करते हैं या फिर आप ट्यूशन पढ़ाते हैं या आप कोचिंग संस्था चलाते हैं या कोई होम ट्यूशन ही पढ़ाते हैं तो दोस्तों आप अपना e shramik_card banwa sakte hain। जी हाँ दोस्तों, अगर आप स्टूडेंट हैं तब भी आप अपना e shramik_card banwa sakte hain। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं। दोस्तों जिन लोगों के पास e shramik_card होगा, अगर उनकी कोई दुर्घटना में अगर मौत हो जाती है तो दोस्तों सरकार द्वारा उनको सीधा 2 लाख रुपए उनके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा, जो उनके घर वाले होंगे उनके आर्थिक मदद के लिए। के पास e shramik_card है और उन्हें कोई दुर्घटना होता है और उसमें वो घायल हो जाते हैं तो उनको 1 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि इसकी लास्ट डेट कब तक है। तो दोस्तों लास्ट डेट इसकी कोई निर्धारित नहीं है, क्योंकि दोस्तों इसका टोटल एस्टीमेट था कि 38 करोड़ लोगों का e shramik_card बनवाया जाए, लेकिन दोस्तों अभी तक 15 से 20 करोड़ लोगों का ही e shramik_card बन पाया है। तो दोस्तों जब तक ये 38 से 40 करोड़ लोगों का e shramik_card नहीं बन, बन पाता है तब तक इसका कोई लास्ट डेट नहीं रहेगा, ये बनता रहेगा। दोस्तों फिलहाल यूपी गवर्नमेंट ने एक स्कीम निकाली है कि जिन लोगों का e shramik_card है और 31 दिसंबर से पहले जो लोग e shramik_card बनवा चुके हैं उनको वो हर महीने 500 रुपये उनके बैंक अकाउंट में भेजेगी। मतलब मार्च तक ये कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में दोस्तों वो उनको 500 रुपये की आर्थिक मदद हर महीने उनके बैंक अकाउंट में करेगी। तो दोस्तों हर स्टेट में हर गवर्नमेंट अपना नया नया स्कीम निकालते रहता है मजदूरों के लिए। तो दोस्तों अगर आपके पास e shramik_card रहेगा तो आपको डायरेक्ट इस योजना का लाभ मिल पाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो कि आप e shramik_card कैसे बनवा सकते हैं, कौन-कौन से लोग e shramik_card banwa sakte hain और स्टूडेंट e shramik_card banwa sakte hain या फिर नहीं बनवा सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।